स्लो करो स्लो करो गाड़ी करव है भाई आपका इतनी स्पीड में मोड काट रहे हो आपका मिडल ही नहीं रुक रहा आप उदर उपर जा रहे हो आप देख रहे हो करव में गाड़ी स्लो करते हैं ना बाई जान चलो शाबाश जो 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 असलाम अलेकूम कैसे हैं जी आप लो आने से सामने इजमान का आना चाहिए कर वारहे ना वैसे पहुँ थोड़ा सा लुज करेंत जहां कर वाता है तो हुआ है आपको कंट्रोल चाहिए चीक है आप देखें उठा दें पाउं ब्रेक से रेस पे पाउं रखें वहां भी ब्रेक लगाने जुरुवत नहीं थी बस रेस थोड़ी सी कम करतें कम चल जाना था यह गिवे लिखा हुआ है गिवे का साइन है ना इसका मतलब है जो दूसरी तरफ से गाड़ी आईगे उसक चैक करो निक मूव नहीं कि मैं कैसे मालन हूं यार निक मूव करनी होती है शॉलडर चैक करने में बताया नहीं आपको यह कॉर्णर में देखने आपने ये ब्लाइंट स्पॉर्ट एरिया होता है जो पिछला दिर्वाज़ा ना आपका वहां पर उसके बराबर में जो के देखने थोड़ा बस यह है कि निक मूव कर लो ठीक है और एक और बात इसी लाइन में रखो हाइवे पर कभी भी आप याद रुको मर्ज करने ना आपने चक्रोदर तो कम अज कम आज-कम आपकी स्पीड 60 से उपर होनी चाहिए सक्सिस से नीचे नहीं होनी चाहिए थीक है आप इमैजन करो पीछे से गाड़ी 140-120 पर तो तो थो आपके शार पर नहीं आ जाए गा आये चाहिए वो तुप उड़ा के ले जाए आपको तो इसलिए कभी भी याद रखो आपने हाइवे पे मर्ज करना है ना जब स्पीड बढ़ा हो यार यहां गाड़ी स्लो मत चला और ब्रेक यूज मत करना ठीक है अब आप सेफ डिस्टंस रखो तीन चार तीन सेकंड का डिस्टंस होना चाहिए राइट आओ राइट लाइन मे राइट कि दर है आपका अब लेट इंडिकेटर लगा रहे हो अब रहे से पाँ हटा दो देखो कर वा रहा है हमारे पास एरिया क्लियर सिधा नहीं है ना यह क्या लिखा हुआ साइन बोर्ड में हंड्रेट तो आपने हंड्रेट को फॉलो करना है ठीक है वह उस तरफ वाल है ठीक होगया आपके लिए और हाइवे पे लाइन चेंज करने में अगर सामने गाडिया एक अलग बात है अडर्वाइज लाइन चेंज करने में ब्रेक नहीं लगाते कभी भी ब्रेक नहीं लगानी अपने हाइवे पे यह याद रखो रेस एंपां हटाओ तोड़ा सा पर समस्क्राइब जब सक्राइब कर्णाई विर्ट के हिसाब से चलाओ बस को तो गटो हो गाड़ी आपका देखो रोड आ से आनीमन रोड़ा ना इसलिए देखा करो पभी याद रखो यह देखते हैं आपके रोड में करव है कि नहीं आपके रोड में जो यह पबलिंग कर रही है गाड़ी हिल रही है गाड़ी ना क्लियर नहीं है तो उस ऐसी सिच्वेशन में ज्यादा ओवर स्पीट नहीं करते हैं क्योंकि कंट्रोल करना मुश्किल होगा आपके लिए देखो इसका द्रवाजा कुला हुआ है प्रोग्राम तो बढ़ गया इसको चलो जब सिधा जाओ पकड़ा गया विचारा सही है समझागी चले अभी हम एक्जिट लेंगे राइट इंडिकेटर लगाओ सेंटर मीरर और राइट साइड चेक करो प्रेश से पाउं हटा दो सामने ब्रेक लगानी पड़ेगी हमें सामन के ट्राक है वह राम से जाएगा आगे कर्व आरहा कर्व में स्पीट हमारी कम होनी चाहिए ठोड़ी ठींग है चलो चले जी अमीद है आपको समय जाई होगी के हाईवे पर कैसे मैनेज करना हैं आपने स्पीट को मजीड इसे रिलेटर को कौश्चन है और दूरूर कमेंट पिर आपके लिए इस्पेशल में खुद ड्राइब करके क्लास करूंगा ठीक है विडियो रिकार्ट करेंगे फिर ओके दौा में याद रखें सब्सक्राइब करें प्लीज अलाफेज